In this segment we are going to talk about the demand in the bond market. Demand side को अंडरस्टैंड करना इसलिए ज़रूरी है कि बॉन्ड मार्केट में जो कोई भी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है या कूपन बॉन्ड है या कोई भी किस्म की बॉन्ड आप लेने जा रहे हैं, उसकी कीमत का तअय्युन कैसे होगा, उसको समझने के लिए हमें डिमांड को अंडरस्टैंड करना है कि डिमांड कैसे उसकी डिटर्मिन होती है। तो जब हम बॉन्ड मार्केट की बात करते हैं तो it is important कि हमें पता होना चाहिए कि बॉन्ड होता क्या है। तो किसी भी फर्म को या कंपनी को जब पैसों की ज़रूरत होती है तो उसके पास दो चॉइसेस हैं। एक तो ये है कि वो किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से या बैंक से पैसे लोन ले ले, उधार ले ले। दूसरा तरीका ये होता है कि वो कोई फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट बनाती है कुछ सर्टन डिनोमिनेशन के, फॉर एग्जांपल पाँच हज़ार रुपये का या दस हज़ार का या एक सौ रुपये का, वो एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट बनाएगी और उसके ऊपर कोई फेस वैल्यू होगा, उसके साथ आपको वो कुछ आप बताएगी कि इसको ख़रीदने से आपको क्या फाइनेंशियल बेनिफिट या रिटर्न मिलने वाली है, और उस पर्टिकुलर कागज़ के टुकड़े के अगेंस्ट वो आपसे बोरो करती है। तो जो लेंडर है, जो उस पर्टिकुलर कागज़ के टुकड़े को बाय करेगा, उसको क्या फ़ायदा पहुंचेगा? उसको फ़ायदा पहुंचेगा क्योंकि वो तो एक कागज़ का टुकड़ा है, उसको फ़ायदा ये पहुंचेगा कि उसके ऊपर कोई सर्टन मैच्योरिटी का टाइम पीरियड लिखा होगा कि ये एक साल के लिए हम आपसे पैसे ले रहे हैं या दो साल के लिए ले रहे हैं, और अगर अगर फॉर एग्जांपल अभी आप इसको हमसे एक हज़ार रुपये का लेंगे तो हम एक साल के गुजर जाने के बाद अपॉन इट्स मैच्योरिटी आपको इस एक हज़ार भी लौटाएंगे और उसके साथ में हम आपको टेन परसेंट या ट्वेल्व परसेंट इसके इजाफी पैसे भी देंगे। तो जो इन्वेस्टर है उसको ये फ़ायदा नज़र आता है, लिहाजा वो उस पर्टिकुलर कागज़ के टुकड़े को फर्म के लिए ले लेता है। तो that particular piece of paper issued by a firm or a company to generate funds for itself is a bond. तो बॉन्ड की डिमांड कैसे डिटरमिन होगी, हम इस सेशन में उसको डिस्कस करने जा रहे हैं। तो हमने कहा कि बेसिकली जब हम डिमांड की बात करते हैं तो it means कि हम क्वांटिटी डिमांडेड की बात कर रहे हैं, और क्वांटिटी डिमांडेड जो है वो प्राइस का फंक्शन है कि उसकी कीमत कम होगी ज़्यादा होगी, उसके मुताबिक उसकी डिमांड आएगी। मगर इसमें एक और बहुत अहम रोल प्ले करता है इंटरेस्ट रेट, जो कि मार्केट में प्रिवेल कर रहा है। That also plays a key role. और मैं आपको एक एग्जांपल देने लगी हूँ। सपोज़ हमारे पास एक एक साल मैच्योरिटी का एक डिस्काउंट बॉन्ड है जो कि मार्केट में बिक रहा है और उसमें जो उसका जो फेस वैल्यू है वो एक हज़ार डॉलर है। अगर हमारे पास जो होल्डिंग टाइम पीरियड है, होल्डिंग टाइम पीरियड का मतलब होता है वो टाइम पीरियड जो कि ख़रीद और फ़रोख्त, आपने ख़रीदा और फिर आपने बेच दिया, उस टाइम पीरियड को हम होल्डिंग टाइम पीरियड कहते हैं, होल्डिंग पीरियड बोलते हैं। अगर आपका होल्डिंग पीरियड फॉर एग्जांपल इस एक हज़ार फेस वैल्यू के कूपन बॉन्ड का होल्डिंग पीरियड जो कि कस्टमर इन्वेस्टर की डिस्क्रिप्शन पे है कि वो कितना अरसा उसको अपने पास होल्ड करेगा, होल्डिंग पीरियड एक साल हो, तो ऐसे के सिचुएशन में हमने एक पहले सेशन में डिस्कस किया था कि ऐसे के सिचुएशन में जो रिटर्न ऑन the bond है वो उसके इंटरेस्ट रेट के इंटरेस्ट रेट के बिल्कुल बराबर प्रिवेल करेगा। हमने डिस्कस किया था कि जो यील्ड है that becomes equal to the rate of return अगर आपकी holding period is the same as the maturity period. Maturity एक साल है, होल्डिंग पीरियड एक साल थी, तो इसका मतलब है कि इस सिचुएशन में आपका रेट ऑफ रिटर्न आपके इंटरेस्ट रेट के एन बराबर होगा। सो, ये आपने फैक्टर को कंसिडर करना होता है जब हमने कोई भी डिमांड, कोई भी बॉन्ड को या फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट को मार्केट में डिमांड करना है। तो यहाँ से हम डिराइव कर सकते हैं formula which I am going to explain to you. It means if we want to know the interest rate, it is it will be equal to the expected return provided आपका होल्डिंग पीरियड आपके मैच्योरिटी के टाइम पीरियड के बराबर होगा, तो आपकी इंटरेस्ट रेट आपके एक्सपेक्टेड रेट के बराबर होगी, and that is given by the face value minus the initial purchase price divided by the initial purchase price. तो आपका जो फॉर्मूला है वो मुख्तसर हो जाएगा और आप सिर्फ इसमें शर्त क्या है, इसमें शर्त ये है कि ये वो सिचुएशन में आप आपको इंटरेस्ट रेट के बारे में और एक्सपेक्टेड रिटर्न के बारे में बता रहे हैं जहां आपका होल्डिंग पीरियड आपके मैच्योरिटी के टाइम पीरियड के बराबर है। लेकिन जब आपकी ये दोनों चीज़ें बराबर नहीं होंगी तो फिर आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न या रेट ऑफ रिटर्न आपके इंटरेस्ट रेट के बराबर नहीं होगा, उसमें फ़र्क आएगा। वो कैसे कैलकुलेट होगी हम उसके लिए ऑलरेडी फॉर्मूलाज को डिस्कस कर चुके हैं। तो इसी चीज़ की वजाहत के लिए I am going to put up an an example here. For example, आपके पास जो मार्केट में आपने फेस वैल्यू थी, कूपन बॉन्ड लिया एक हज़ार डॉलर का और एक साल के गुज़र जाने के बाद उसकी जो कीमत है वो नौ सौ पचास डॉलर हो गई है, या पहले वो 950 थी, इसको हम उलट कर लेते हैं। तो सपोज़ अगर हमारा जो इनिशियल प्राइस था जिसके ऊपर आपने वो बॉन्ड ख़रीदा था वो नौ सौ पचास डॉलर का था और एक साल के गुजर जाने के बाद आपको वो एक हज़ार रुपये की प्राइस हो गई है उसकी मार्केट में। तो आपको जो करंट प्राइस है उसमें से आप इनिशियल प्राइस को सब्ट्रैक्ट करेंगे, इनिशियल प्राइस से इसको डिवाइड कर देंगे तो आपको जो वैल्यू मिलेगी वो आपका इंटरेस्ट रेट भी होगी, वही आपका रिटर्न भी होगी। ये दोनों बराबर सिर्फ और सिर्फ तब हैं जब आपका होल्डिंग पीरियड आपके मैच्योरिटी के टाइम पीरियड के बराबर है। तो only then this particular relationship will work, otherwise not. So we need to be careful about that. So in this example, we have calculated the interest rate, which is equal to the return, expected return, and that turns out to be 5.3%. So आपने इनिशियल प्राइस में से करंट प्राइस को माइनस कर देना है और इनिशियल प्राइस से डिवाइड करेंगे तो परसेंटेज में कन्वर्ट कर देंगे तो आपको परसेंटेज फॉर्म में इंटरेस्ट रेट या एक्सपेक्टेड रिटर्न की वैल्यू पता चल जाएगी।